हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ तमन्ना और इससे पहले कि ये वीडियो आप फॉरवर्ड करो, मैं आपको एक बात बता दूँ कि ये जो इन्फॉर्मेशन है 25% Reduction in every subject from first to twelfth standard, ये अपडेट आपको M A A मा डॉट ए सी डॉट इन इस वेबसाइट पर मिलेगा। और ये जो pdf है ये मराठी में है, बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, कुछ उन्हें समझ में नहीं आ रहा है हमें क्या करना है, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है ताकि मैं एक्सप्लेन करूँ। दूसरी और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये इस तरीके के सर्कुलर्स टीचर्स के लिए होते हैं, इनमें टीचर्स के लिए इंस्ट्रक्शंस है कि बच्चों से क्या कराना है और क्या उन्हें सेल्फ स्टडी के लिए बताना है। तो इसमें जो रिडक्शन का पार्ट है, जितने भी पे-, पेजेस आपको वहाँ पर दिए हुए हैं वो सारे रिड्यूस नहीं हैं बच्चों। हाँ, इसमें कुछ कुछ पार्ट आपको सेल्फ स्टडी के लिए भी दिया हुआ है। तो ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचाए ताकि किसी का लॉस ना हो, ठीक है। प्लीज़ आप मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियो पहुँचाए, ओके। और बच्चों तो शुरू करते हैं। देखिए क्या-क्या मैंने कलर कोड्स यूज़ किए हैं कि क्या पार्ट आपको पढ़ना है और क्या-क्या पार्ट आपको रिड्यूस करना है उसके लिए, ठीक है। तो देखिए on page number 1 laws of motion, can you tell, के ये आपको सेल्फ स्टडी के लिए करने हैं। जो मैंने येलो कलर में, अ, हाईलाइट किए हुए हैं वो आपको पढ़ने हैं बच्चों। Let's try this, reduce हो गया है, थिंक अबाउट इट, रिड्यूस हो गया है पेज नंबर 1 पर। पेज नंबर 2 पर यूज़ योर ब्रेन पावर, ये दोनों क्वेश्चंस आपके सेल्फ स्टडी में हैं, ठीक है। पेज नंबर 2 पर ऑलवेज रिमेंबर, ये वाला भी आपको स्वयं अध्ययन मतलब सेल्फ स्टडी, अगर आप pdf देखोगे तो वहाँ पर स्वयं अध्ययन ऐसे लिखा हुआ है और जो रिड्यूस पार्ट है उसके आगे मूल्यमापनातून वगैरह ऐसा मेंशन किया हुआ है, मतलब उस पर कोई क्वेश्चंस नहीं आएंगे, सेल्फ स्टडी पर क्वेश्चंस आ सकते हैं। दूसरी चीज़, इसमें अतिरिक्त वाचन मतलब एक्स्ट्रा रीडिंग ये भी मेंशन किया हुआ है। तो ये जो पार्ट्स है एक्स्ट्रा रीडिंग वाले, उस पर क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे, लेकिन वो आपको पढ़ने के लिए कहा गया है। क्यों? क्योंकि आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में हो, आपका बेस है अभी, आप यहाँ पर जो सीखोगे इसका फ़ायदा आपको आगे के स्टैंडर्ड्स में होने वाला है। That is the only reason कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग करने के लिए कहा गया है। Tenth standard as compare to tenth standard आप लोगों में ये पार्ट मैंने ज़्यादा देखा है, तो मैं तो आपको बोलूँगी कि जो एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए बताया गया है वो पढ़िए आप, ठीक है। पेज नंबर 4 पर देखिए ये वाला जो पार्ट है, ये लेट्स ट्राई दिस, ये क्या करना है, self study. Then page number 5 पर use your brain power green colour में है तो इसे रिड्यूस कर दीजिए। पेज नंबर 6 पर यूज़ योर ब्रेन पावर, इसे भी रिड्यूस कर दीजिए। पेज नंबर 8 पर कुछ नहीं। पेज नंबर 9 पर देखिए लेट्स ट्राई दिस, ये वाला पार्ट भी रिड्यूस कर दीजिए। पेज नंबर 10 पर भी ये try out and think about it, ये रिडक्शन है, ओके। एंड पेज नंबर 11 पर सॉल्व एग्जाम्पल के ये तो क्वेश्चंस आपको सेल्फ स्टडी के लिए है, मतलब खुद ही करने हैं, टीचर्स आपको नहीं पढ़ाएंगे। क्यों, वो भी मैं रीज़न भी बताती हूँ। बच्चों, जो सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन की वजह से, अ, स्कूल्स नहीं हो रहे हैं, ऑनलाइन टीचिंग हो रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को घर पर पढ़ने के लिए क्या-क्या देना है वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ओके, देखिए देन पेज नंबर थर्टीन पर Newton second law of motion, ये कंप्लीट रिडक्शन है, इसे हटा दीजिए। पेज नंबर फोर्टीन पर यूज़ योर ब्रेन पावर, अगर कोई बच्चा देख रहा है, पेरेंट्स देख रहे हैं तो ओके, बट अगर कोई बच्चा इसे देख रहा है तो मैं कहूँगी कि अगर मैं थोड़ा फास्ट कर रही हूँ तो आप स्पीड चेंज करके या फिर पॉज करके देखिए। पेज नंबर फोर्टीन पर यूज़ योर ब्रेन पावर, ये पिंक कलर में मैंने हाईलाइट किया हुआ है बच्चों, तो ये आपको एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए है। पेज नंबर फिफ्टीन पर कुछ नहीं, सिक्सटीन पर कुछ नहीं, सेवनटीन पर नहीं, एटीन पर use your brain power, this is highlighted in green, so this is reduced. Okay, इसे आपको नहीं पढ़ना है, जितना भी ग्रीन कलर में मैं हाईलाइट करूँगी ना वो नहीं पढ़ना है आपको। थिंक बिफोर यू, ये येलो, ये आपको सेल्फ स्टडी के लिए दिया जाएगा, ये आपको खुद ही पढ़ना है। ओके, पेज नंबर, और मैं भी इसकी, इसमें आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी, डोंट वरी अबाउट दिस। ये देखिए पेज नंबर ट्वेंटी वन पर, यहाँ पर try this, this is highlighted in, uh, blue colour. So ये क्या है, ये है, ये एक्सपेरिमेंट्स आपको टीचर्स घर पर करने के लिए कहेंगे, ठीक है। तो वो जो है, जो एक्सपेरिमेंट्स है जो घर पर करने के लिए कहा, कहे जाएंगे आपको आपके टीचर्स से, ये भी उन पर डिपेंड करता है, वो मैंने इसमें हाईलाइट किया हुआ है, तो इसमें इस पर क्वेश्चन नहीं आएंगे, ये नहीं कहा जा सकता। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पिंक कलर में मैंने हाईलाइट किया हुआ है, तो ये आपका एक्स्ट्रा रीडिंग पार्ट है, इस पर क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको पढ़ने के लिए कहा गया है, क्योंकि रीज़न तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है आप लोगों को क्यों। यूज़ योर ब्रेन पावर, ये देखिए ये येलो कलर में हाईलाइट है, तो this is your self study part. Page number twenty four पर पोटेंशियल एनर्जी के नीचे वाला ट्राई दिस, ये स्काई ब्लू में है, टीचर्स आपको इसे घर पर करने के लिए कहेंगे। जितने भी एक्टिविटीज़ हैं ना जो बच्चों से घर पर कराने हैं टीचर्स को, वो मैंने ये कलर में हाईलाइट किए हुए हैं, तो हम इसे रिडक्शन नहीं कह सकते। पेज नंबर ट्वेंटी सेवन पर देखिए, ये पिंक कलर में हाईलाइटेड है, so this is what, this is, this is extra reading part. Page number twenty seven, ये भी एक्स्ट्रा रीडिंग में है। वापस बोलती हूँ, एक्स्ट्रा रीडिंग पे क्वेश्चंस नहीं आएंगे, लेकिन आप लोगों का, अ, जो, अ, बेस है वो अच्छा होने के लिए एक्स्ट्रा रीडिंग को, अ, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। दूसरी चीज़, अम, इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है बच्चों कि ज़्यादा से ज़्यादा आप अभी रीडिंग कीजिए, क्योंकि आपका, आपके पास उतना टाइम भी है, घर पर ही है, स्कूल्स नहीं चल रहे हैं, तो मैक्सिमम आप रीडिंग करोगे तो ये आपके लिए ही अच्छा है। प्रोजेक्ट वाला ये जो पार्ट है इसे सेल्फ स्टडी के लिए ले लीजिए। थर्टी ट्राई दिस, ये वाला आपको टीचर्स घर से करने के लिए कह सकते हैं। पेज नंबर थर्टी टू पर ये जो पिंक कलर में हाईलाइट किया हुआ पार्ट है, this is for extra reading. Okay, do you know, ये भी ये सेल्फ स्टडी के लिए है। देन पेज नंबर थर्टी three page number thirty three पर आप लोगों को do you know ये पार्ट भी खुद ही करना है, इसे खुद ही स्टडी करना है। पेज नंबर थर्टी फोर पर वो टीचर्स आपको घर पर से आपके कराएंगे, वो सेल्फ स्टडी के लिए आ गया है। ओके, ये वाला ग्रीन कलर में जो हाईलाइट है ये कम्प्लीटली रिड्यूस्ड हो चुका है। देखिए ये मैं इसीलिए ऐसा कह रही हूँ क्योंकि जो यल, ये वाले जो पार्ट है इनमें pdf में मूल्यमापनातून वगळले ऐसा मेंशन नहीं किया हुआ है, स्वयं अध्ययन ऐसा मेंशन किया हुआ है। अब आप बोलोगे कि मिस मैथ्स के जो pdf है उनमें तो सबके आगे यही लिखा हुआ है, लेकिन उनके पहले वाले कॉलम में ऊपर वगळण्यात आलेला भाग ऐसा मेंशन किया हुआ है, लेकिन इसके आगे कहीं पर भी वैसा नहीं है। तो हम, हमें जैसा जो इंस्ट्रक्शंस दिए हैं मैं सिर्फ उसे ही एक्सप्लेन कर रही हूँ। और मैथ्स तो you know सब, अ, एक दूसरे से रिलेटेड होता है एक लेसन, तो आप थोड़ा बहुत तो आपको <laughs> सेल्फ स्टडी उन क्वेश्चंस पे भी करनी ही पड़ेगी, जाहिर सी बात है, it's logical thing. Page number थो-, थर्टी फोर पर देखिए ये ग्रीन कलर में हाईलाइट है, तो ये क्या है, रिड्यूस्ड पार्ट है। ये वाला जो साइंटिस्ट वाला जो पार्ट है ये भी ये एक्स्ट्रा रीडिंग में है। पेज नंबर थर्टी फाइव पर ये think about it yellow colour में शेड है तो शेडेड है, तो ये क्या करना है आपको, सेल्फ स्टडी करनी है। इस पर आपको खुद ही इसे प्रिपेयर करना है बच्चों, घर पर, अभी घर पर आपको ये पढ़ना है। पेज नंबर थर्टी सिक्स पर ये वाला सिंबल्स फॉर कंपोनेंट ऑफ ये वाला जो टेबल है ये आपको सेल्फ स्टडी में करना है। ट्राई this green colour में हाईलाइटेड है तो ये रिड्यूस हो चुका है, इस पर कोई क्वेश्चंस नहीं आएंगे। Then page number thirty seven पर ये वाला जो, अ, ये मैंने बताया एक्सपेरिमेंट आपको घर पे करने के लिए कहा जा सकता है। और जैसे जैसे चेंजेस होते जाएंगे आगे कुछ अपडेट आएंगे तो मैं आपको तक पहुंचाती रहूँगी, आप फिक्र मत कीजिए। और क्या पढ़ना है वो सारी चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊँगी। एग्जाम्पल वन और एग्जाम्पल थ्री ये येलो कलर में हाईलाइटेड है, तो this is what self study. Using ICT green colour में है तो रिडक्शन। ठीक है बच्चों, पेज नंबर फोर्टी पर do you know ये वाला पार्ट आपको क्या करना है, रिड्यूस कर देना है। Then page number ये वाला do you know on page number forty one ये वाला पार्ट आपको रिडक्शन में डाल देना है, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। पेज नंबर फोर्टी थ्री पर डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक, अ, कनेक्शंस ये भी रिडक्शन है। Precautions to be taken while using electricity ये येलो कलर में हाईलाइटेड है, तो ये भी ये सेल्फ स्टडी में है। ठीक है, ये आपको खुद पढ़ना है बच्चों, इसे ये रिडक्शन में आप, मैं बोलूँगी नहीं कि इसे कंप्लीटली इग्नोर करो। ओके, प्रोजेक्ट में देखिए ये ग्रीन कलर में हाईलाइटेड है, so this is what, this is reduction, इसे नहीं पढ़ना है। Then page number forty six पर can you recall के क्वेश्चंस को आपको रिड्यूस कर देना है, इन्हें आपको नहीं पढ़ना है। पेज नंबर फोर्टी सेवन पर ये जो पार्ट है पिंक कलर में, इसे आपको एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए दिया है। Verification of the law of, Constant proportion on page number 48, ये भी रिडक्शन है। कैन यू रिकॉल रिडक्शन है ऑन पेज नंबर 48। 49 पर शुरू के दो columns atoms are very very tiny से लेकर एटम तक, और दूसरा the atomic size depends on से लेकर एटम ऑफ सोडियम यहाँ तक, ये दोनों आपको रिड्यूस कर देने हैं। पेज नंबर, अ, फोर्टी नहीं, पेज नंबर 50 पर ये देखिए कैन यू टेल, ये वाला पूरा पार्ट रिड्यूस हो चुका है। ये क्वेश्चन मार्क और ये रिकॉल, ये क्या है बताती हूँ। pdf में रिकॉल मतलब थोड़े आठवां ऐसे मेंशन किया हुआ है, लेकिन यहाँ पर कैन यू टेल है तो थोड़ी गलत चीज़, मतलब वो मैच नहीं हो रहा है। यहाँ पर कुछ और है लेकिन वहाँ pdf में कुछ और दिया है, तो आपको ऐसा ना लगे कि मैंने गलत बताया, इसीलिए मैं ये यहाँ पर क्लियर कर रही हूँ, कर रही हूँ, लेकिन जितना मैं समझ सकती हूँ ये वही पार्ट है। Now molecules of elements and compounds, ये वाला जो पार्ट है ये भी आपको पूरा रिड्यूस करना है। Make a list and discuss, ये भी रिडक्शन में चला गया है। पेज नंबर 51 पर कैन यू टेल के तीनों क्वेश्चंस रिडक्शन में जा चुके हैं। पेज नंबर 52 पर ऑलवेज रिमेंबर येलो कलर में हाईलाइटेड है, वो भी आपको क्या करना है बच्चों, सेल्फ स्टडी में करना है, मतलब खुद, खुद, खुद ही इसे घर पर स्टडी करना है। पेज नंबर 53 पर कैन यू रिकॉल का ये क्वेश्चन, इसे भी आपको खुद ही स्टडी करना है। साइंस कैप्सूल ये आपको रिड्यूस करना है, और ये तो यूज़ योर ब्रेन पावर जो पिंक कलर में हाईलाइटेड है, ये क्या है, एक्स्ट्रा रीडिंग पार्ट है। ओके, तो इसे बिल्कुल नहीं पढ़ना है, ऐसा नहीं बोलूँगी मैं। ऑलवेज रिमेंबर, ये देखिए येलो कलर तो सेल्फ स्टडी, और ये रिसर्च वाला जो पार्ट है ग्रीन कलर में हाईलाइट किया है मैंने, तो ये आप लोगों का क्या है, what is that, this is reduction. Okay, then page number 55 पर कैन यू टेल, ये येलो कलर में हाईलाइटेड है, so this is what, this is your self study, use your brain power self study, using ICT reduction, ठीक है, 55 पर यूजिंग आईसीटी रिडक्शन। 56 पर बच्चों यहाँ पर आयंस, ये वाला जो पार्ट है ये आपको सेल्फ स्टडी में करना है। पेज नंबर फिफ्टी फिफ्टी सेवन पर कुछ भी चेंजेस नहीं है। पेज नंबर 58 पर आपको ये जो पूरा पार्ट दिया हुआ है ये क्या है, ये कंप्लीट रिडक्शन है आप लोगों का। ना पेज नंबर 59 पर शुरुआत के दो लाइंस भी आपके रिडक्शन में गए हैं। डिसएसोसिएशन ये वाला जो पार्ट है यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब कैन यू रिकॉल, ये आपको किसके लिए करना है, सेल्फ स्टडी के लिए करना है, खुद ही रिवाइज करने के लिए आपको बोला जाएगा। यूज़ योर ब्रेन पावर, ये वाले तीनों क्वेश्चंस रिड्यूस हो चुके हैं। Then page number use your brain power, पहले दो क्वेश्चंस ये रिडक्शन में जा चुके हैं। जल्दी जल्दी मार्क कर लीजिए, फास्ट हो रहा है तो फिर स्पीड आप स्लो कर सकते हैं सेटिंग में जाकर यूट्यूब पर ही। यहाँ पर देखिए ऑलवेज, ऑलवेज रिमेंबर, ये वाला जो हाईलाइटेड पार्ट है येलो में, इसे आप सेल्फ स्टडी के लिए ले लीजिए। ट्राई दिस, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको टीचर्स ये एक्सपेरिमेंट घर पर करने के लिए बोलेंगे। Okay, now page number use your brain power 1 2 3 green colour में हाईलाइट किया हुआ है, तो ये आप लोगों का क्या है, दिस इज योर रिडक्शन, ठीक है। पेज नंबर फिफ्टी, अ, सिक्सटी नाइन पर, पेज नंबर 69 पर ये दो हाईलाइटेड, मतलब ये जो दो लाइन है ग्रीन कलर में, ये रिड्यूस हो चुके हैं। देन पेज नंबर 70 पर कोई चेंजेस नहीं। पेज नंबर 72 पर देखिए always remember for self study and use your brain power for reduction.
Okay, then page number 73 research, ये वाला रिड्यूस हो चुका है। Then page number classification of, हाँ ये 75 and introduction to scientist green colour में है तो इसे रिड्यूस कर दीजिए। हाँ ये मैम रेड में क्यों किया है आपने हाईलाइट? ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि इसके आगे प्रयोगाच्या वेळी चर्चा करावी <laughs> ऐसा मेंशन किया हुआ है। So how is it possible? तो इससे रिलेटेड जो भी मुझे पता चलेगा मैं आप तक लेकर आऊँगी। फ़िलहाल के लिए ये दो तीन ही है, तो इसे बस इसे मार्क करके रखिए, देखते हैं इसके साथ हमें क्या करना है। But this is also included in reduction, तो प्रयोगाच्या वेळी चर्चा करावी इतना ही है, सो ये रिडक्शन में हम कंसिडर कर सकते हैं। 76 ऑब्जर्व एंड डिस्कस, ये uh, बच्चों येलो कलर में क्या किया हुआ है, हाईलाइट किया हुआ है, तो ये सेल्फ स्टडी के लिए है। Page number 77 use your brain power self study के लिए है। पेज नंबर 78 ट्राई this, ये ब्लू में हाईलाइट किया हुआ है, तो ये भी क्या है, ये टीचर्स आपको घर पे करने के लिए बोलेंगे। पेज नंबर 79 पर ये वाला टेबल फॉर सेल्फ स्टडी, मैं आपको बोलूँगी बच्चों, मैं जो भी मैं जितने सालों से भी पढ़ा रही हूँ उस पर मैं, उस बेसिस पे मैं बोल रही हूँ कि ये तो मतलब टेबल इंपॉर्टेंट ही है, तो इसीलिए आप इसे पढ़ना ज़रूर। पेज नंबर सेल्फ स्टडी, अभी बच्चे लोग सेल्फ स्टडी मतलब छोड़ दो, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, this is not your reduction. Using ICT, ये वाला पिंक कलर में, तो ये एक्स्ट्रा रीडिंग में है, इसके ऊपर क्वेश्चंस नहीं आएंगे। देखिए पेज नंबर 81 पर देखो, लुकिंग बैक, ये आपको टीचर ये लेसन शुरू करने से पहले रिवाइज करने के लिए कहेंगे। देन पेज नंबर 81 पर ऑब्जर्व का ये, ठीक है, पेज नंबर 81 पर देखिए ये वाला पार्ट भी आपको सेल्फ स्टडी के लिए करना है, और यूज़ योर ब्रेन पावर ये पार्ट आपको रिडक्शन में डाल देना है। आप देख सकते हो यूज़ योर ब्रेन पावर, देखिए ये वाला जो पार्ट है वो ग्रीन कलर में हाईलाइटेड है, so this is reduction. And introduction to scientist, ये भी रिडक्शन है, इसे भी आपको नहीं पढ़ना है। और पेज नंबर 82 पर देखो ये दो रिडक्शन पार्ट है। देन थिंक अबाउट इट, ये दोनों शुरुआत के दो कॉलम्स आपको रिड्यूस करने हैं। ओके बच्चों, देन यहाँ पर देखिए पेज नंबर 83 पर आपको यूज़ योर ब्रेन पावर और इंस्टीट्यूट्स एट वर्क, ये दोनों भी रिडक्शन में डाल देने हैं। देन पेज नंबर 85 पर main process in carbon cycle, इसे रिड्यूस कर दो। Do you know reduction, think about it, self study. 86 पर देखो बच्चों, डू यू नो, ये highlighted in green reduction. Page number 87 पर कोई चेंजेस नहीं। 88 पर देखिए use your brain power, this is for self study. And then uses of lactobacilli, this is for self study. Research reduction. Okay, page number 89 पर था ये, क्या था, uses of lactobacilli, self study and research for reduction. Page number 90 पर एक्टिविटी, ये घर से करने के लिए कही जाएगी आपको। नाउ पेज नंबर 91 पर do you know green colour में है, reduce use your brain power भी रिड्यूस हो चुका है। Institutes at work, self study, मतलब हम ये, ये जो येलो वाला है ना, ये मैं कहूँगी कि ये रिडक्शन फॉर टीचर्स है, मतलब ये उनको पढ़ाना नहीं है, ये आपको वो घर से करके आने के लिए कहेंगे या फिर घर पर खुद ही इसे स्टडी करने के लिए बोलेंगे, मतलब ये रिडक्शन टीचर्स के लिए है। Okay, so this caution and introduction to scientist, ये जो दोनों शेडेड पार्ट है, ये ग्रीन कलर में हाईलाइट है, वो क्या है? This is reduction, complete reduction, ये कम्प्लीटली रिड्यूस हो चुका है, आपको नहीं पढ़ना है। वंडरफुल टू नो, ये भी आपको पूरा रिड्यूस कर देना है। देन पेज नंबर 93 पर इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, इसे भी कंप्लीट रिड्यूस कर दो। Then the spread and prevention of disease, page number 94 पर इसे सेल्फ स्टडी के लिए ले लो। यूज़ योर ब्रेन पावर, इसे रिड्यूस करना है। पेज नंबर 96 पर नहीं, 97 पर importance of weather in living world, ये वाला जो पार्ट है इसे हाईलाइट किया है मैंने येलो में, तो ये सेल्फ स्टडी के लिए है। अ, पेज नंबर 98 पर ये शुरुआत के दो कॉलम्स इंस्टीट्यूट्स एट वर्क और यूजिंग आईसीटी पार्ट है। ऑलवेज रिमेंबर येलो में, तो ये आपको सेल्फ स्टडी करनी है इस पर। 100 पर डू यू नो, ये, ये वाला जो पार्ट है इसके लिए आपको क्या करना है, this is for extra reading. Okay, page number 101 पर make a list and discuss, ये आपको, अ, सेल्फ स्टडी के लिए करना है बच्चों। 102 पर आपको ये यूजिंग आईसीटी पिंक में, तो मतलब एक्स्ट्रा रीडिंग, ठीक है बच्चों। देन पेज नंबर 104 पर ये वाला पार्ट पिंक में जो मैंने शेड किया है एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए, that what's that period required for degradation of waste, ये आपको, अ, एक्स्ट्रा रीडिंग पार्ट है। ये पीप इनटू द पास्ट, ये भी आपको एक्स्ट्रा रीडिंग, मतलब आपको सिर्फ, अ, रीड करने के लिए कहा है। Now page number 107 find out, ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, पिंक में हाईलाइट
किया हुआ है, तो ये आपको सेल्फ स्टडी के लिए करना है।
पेज नंबर 108 पर भी कंप्लीट, और ये जो फाइंड आउट, ये आपको एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए दिया गया। Institutes at work extra reading में ले लो बच्चों। के 115 पर एंड इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, ये भी आपको एक्स्ट्रा रीडिंग में है, ये रिडक्शन में है लेकिन आपको रीड करने के लिए बोला गया है। ये सारी इन्फॉर्मेशन जो M A A dot A C dot in इस वेबसाइट पे जो pdf आप लोगों के लिए आया है उसके बेसिस पर मैं बता रही हूँ, सो प्लीज़ जाकर चेक कर लीजिए। कैन यू रिकॉल, ये वाला देखिए ग्रीन कलर में हाईलाइटेड है, तो ये क्या है, रिड्यूस पार्ट है। 116 पर कैन यू टेल, ये दोनों मैंने हाईलाइट किए येलो में, तो ये क्या करना है बच्चों आप लोगों को, this is what, uh, this is for self study. Okay, use your brain power, this one is for, ये टीचर्स आपको घर पर करने के लिए बोलेंगे। पेज नंबर ठीक है, ठीक है। पेज नंबर 123 पर ये वाला पार्ट देखो, this is highlighted in yellow shade, so ये आपको सेल्फ स्टडी के लिए लेना है। ओके, now page number 125 पर यूजेस ऑफ कॉन्केव मिरर्स, ये रिड्यूस्ड पार्ट है। यहाँ पे मैंने पेज क्यों लिखा है, क्योंकि pdf में अगर आप चेक करोगे तो it's mentioned as page number 124, but it's actually, it's on at actually page number 125 यहाँ पर। तो आपको ऐसा ना लगे कि मैंने गलत बताया इसलिए मैं यहाँ पर ये क्लियर कर रही हूँ, बट ये पार्ट वही है, ठीक है। तो ये इसको रिड्यूस कर दो। Then 127, page number 127 पर ऑलवेज रिमेंबर ये वाला पार्ट रिड्यूस कर दो बच्चों। Then page number 128 पे रिसर्च, ये भी रिड्यूस कर दो। ट्राई this, पहले दो क्वेश्चंस घर से करके आने के लिए कह सकते हैं टीचर्स। पिंक कलर में जो ये यहाँ पर बताया है ये for extra reading. Okay, now page number 129 पर ये भी एक्स्ट्रा रीडिंग, क्या द इटालियन फिजिस्ट, ये वाला पार्ट। Then page number 130 पर a peep into the past, ये भी एक्स्ट्रा रीडिंग में है, ये पढ़ो, ये इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, इसे पढ़ लो, एक्स्ट्रा रीडिंग में है, क्वेश्चंस आने के चांसेस कम है इस पे। यूजेस ऑफ अल्ट्रासोनिक साउंड, ये सो सेल्फ स्टडी, ये भी self study. Okay, page number 132 पर use your brain power reduction, ये science in surroundings for self study, compare two cases yellow colour में है, तो ये क्या है आप लोगों का self study. Okay, yes, this is find out, extra reading के लिए ये वाला ऑलवेज रिमेंबर है, वो एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए है, और फाइंड आउट ये क्या है, रिडक्शन है। ओके, then page number 136 देखिए, ये येलो में हाईलाइटेड है, ये सेल्फ स्टडी, ये भी सेल्फ स्टडी, और ये रिड्यूस्ड पार्ट मतलब extra reading. Okay, then page पे देखिए 1 2 3, ये वाला जो पार्ट है इसे क्या करना है, रिड्यूस कर देना है। यहाँ पे भी पेज की मिस्टेक हुई है, it is mentioned on page number 137 but actually it's on page number 138, so be careful. हम्म, ये वो पार्ट है। कैन यू रिकॉल कि ये तीनों क्वेश्चंस आपको रिड्यूस कर देने हैं। ट्राई दिस वाला, ये वाला पूरा पार्ट भी आपको रिड्यूस करना है। देन कैन यू टेल, ये भी पूरा कंप्लीट, uh, व्हाट इज़ कंपाउंड से लेकर द नेक्स्ट तक ये पूरा आपको रिड्यूस करना है। पेज नंबर 139 पर देखिए, एन इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, ये पिंक में हाईलाइटेड है, तो इसे आपको पढ़ना है फॉर एक्स्ट्रा रीडिंग। ये भी साइंस कैप्सूल भी पढ़ना है फॉर एक्स्ट्रा रीडिंग। ये a peep into the past extra reading. Then page number 141, ये वाला आपको टीचर्स घर से करके आने के लिए कहेंगे। पेज नंबर 142 पर कुछ नहीं। 143 पर देखिए यूज़ योर ब्रेन पावर, ये पहले दो क्वेश्चन कंप्लीट रिडक्शन। ये मैंने रेड में क्या बताया था, प्रयोगावेळी चर्चा करावी, ऐसा मेंशन किया हुआ है, तो अभी इस बारे में टीचर्स क्या करते हैं वो देखिए। देन ये, ये भी यहाँ पर भी सेम वही मेंशन किया हुआ है, 145 पर प्रयोगाच्या वेळी चर्चा करावी, तो आप देखो कि आपके टीचर्स इस बारे में क्या बता रहे हैं आपको। ये ग्रीन कलर में हाईलाइट किया हुआ पार्ट है, ये कम्प्लीटली रिड्यूस्ड हो चुका है।
पेज नंबर 148 पर यूजिंग आईसीटी ये आपका रिडक्शन है। पेज नंबर 148 पर भी आपको रिडक्शन, ये जो फाइंड आउट है वो भी रिड्यूस हो चुका है पार्ट। पेज नंबर 150 पर सब्सटेंसेस इन कॉमन यूज़ पे पहले दो क्वेश्चंस रिड्यूस हो चुके हैं। कैन यू रिकॉल के नहीं करने हैं आपको। क्लासीफाई वाला पार्ट भी आपको कंप्लीटली रिडक्शन में डाल देना है। डू you know ये येलो कलर में जो शेडेड पार्ट है इसे सेल्फ स्टडी में ले लो। ट्राई दिस का ये जो पार्ट है ये आपको कंप्लीट रिडक्शन रिड्यूस करना है, ये रिडक्शन में है। ओके बच्चों, 151 पर ये जो येलो कलर में हाईलाइट है ये क्या है? For self study. Okay, on, on fif-, one fifty two, 152 पर रिसर्च कंप्लीट रिडक्शन नहीं पढ़ना है, फाइंड आउट इसे भी नहीं पढ़ना है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि जो एक्स्ट्रा ऐसी इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादातर रिड्यूस हुई है। एंड इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट ये आपको इंकरेज किया गया है एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए, यहाँ पर भी एक्स्ट्रा रीडिंग, ठीक है, ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए हैं। हम्म, इससे एग्ज़ाम में आने के चांसेस नहीं ना के बराबर है। ये वाला देखिए, ये ग्रीन कलर में हाईलाइटेड पार्ट है तो इसे रिड्यूस कर दो। ये वाला भी, ये देखिए पेज नंबर 157 पर रेडियो एक्टिव का जो ये पैसेज है पूरा का पूरा, हम्म, ट्यूमर्स इन द बॉडी तक, ये पूरा आपको क्या करना है, रिड्यूस कर देना है। देन पेज नंबर 158 पर पीप इन टू द पास्ट, ये भी, ये क्या है, एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए इंकरेज कर किया है आपको। यहाँ पर देखिए ये भी एक्स्ट्रा रीडिंग में है, ऑलवेज रिमेंबर वाला पार्ट। ओके, एक्स्ट्रा रीडिंग समझ रहे हैं ना आप क्या है, क्वेश्चंस आने के चांसेस कम है लेकिन आपको पढ़ने के लिए बोला गया है। फाइंड आउट, ये फाइंड आउट का पूरा क्वेश्चन रिड्यूस हुआ है और ट्राई दिस भी पूरा रिड्यूस किया गया है। कैन यू टेल, ये रिडक्शन में है। ओके, पेज नंबर 161 पर ये वाला जो पार्ट है वो भी कंप्लीट रिडक्शन में जा चुका है बच्चों। देन पेज नंबर 162 पर कुछ नहीं है, 63 पर कुछ नहीं, 64 पर नहीं, 65 पर डू यू नो का ये वाला जो पैसेज है वो आपको किस में लेना है, एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए ले लेना है। 165 पर ऑलवेज रिमेंबर ये वाला जो पार्ट है ये भी आप लोगों को, uh, this is for self study, ठीक है, ये वाला एक्स्ट्रा रीडिंग और ये सेल्फ स्टडी ऑन 165। 166 पर कुछ नहीं, 167 पर, 168 पर देखिए use your brain power green colour में हाईलाइट किया हुआ है तो मतलब ये आप लोगों को रिड्यूस करना है। 169 पर डू यू नो ये पिंक कलर में हाईलाइटेड है तो ये आपको एक्स्ट्रा रीडिंग में है। डू यू नो ये भी एक्स्ट्रा रीडिंग में है ऑन पेज नंबर 170। देन पेज नंबर 172 पर कैन यू टेल ये वाला पार्ट आपको रिड्यूस कर देना है। ओके, पेज नंबर 170, 174 पर फाइंड आउट ये वाला पार्ट भी रिड्यूस कर दो बच्चों, फाइंड आउट रिड्यूस कर दो। देन नहीं नहीं ठीक है, ठीक है। Find out number of chromosomes in different organisms, ये भी रिड्यूस कर दो on page number 180। Then page number, page number 183 पर देखिए seeds of technology pink colour में हाईलाइटेड है। ओके, एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए दिया गया है आपको। 184 ये भी एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए दिया गया है। ओके, जिस, जिस जो कुछ हाईलाइट, जिसको किसी भी कलर से मैंने हाईलाइट नहीं किया है उसे तो आपको पढ़ना ही है बच्चों, वो उसमें कुछ डाउट नहीं है। नहीं तो सोचोगे ये ही पार्ट, ये पढ़ो, ये सेल्फ स्टडी और ये रिड्यूस, ऐसा नहीं है। जिसमें ये कुछ मैंने चेंजेस किए नहीं है ना, वो है आपको। Use your brain power 187, okay, ये वाला पार्ट आपको सेल्फ स्टडी के लिए दिया गया है, इसको आपको टीचर्स पढ़ाएंगे नहीं, आपको खुद ही करना है इसे, ठीक है। मतलब जो दूसरा पार्ट पढ़ाएंगे उसके बेसिस पे। 190 पर देखिए डू यू नो, ये, अ, पिंक कलर में शेडेड है तो इसे एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए ले लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, पेज नंबर 195 पे do you know green colour में हाईलाइट किया हुआ पार्ट है तो इसे रिड्यूस कर दो। ओके, देन पेज नंबर 199 पर ये जो, ये मैंने क्या कहा था, ये टीचर्स आपको एक्सपेरिमेंट घर पर से ही करने के लिए कहेंगे, तो मतलब इसे हम रिडक्शन नहीं कंसिडर कर सकते। 203 पर देखिए ये एन इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, ये एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए है। Find out collect information green colour में हाईलाइटेड किया हुआ 204 पर रिडक्शन में डाल दो। देन 205 यूजिंग आईसीटी येलो कलर में जो हाईलाइट किया हुआ है इसे भी आप सेल्फ स्टडी के लिए ले लो। फाइंड आउट ये वाला 206 पर रिडक्शन। ओके बच्चों, देन और कौन सा है, यस, वो 211 पर ये वाला पार्ट इन इंडिया से लेके टेलीस्कोप इन एशिया तक, ये पूरा एक्स्ट्रा रीडिंग में ले लो। देन पेज नंबर 213 पर ये वाला जो पार्ट है पिंक कलर में हाईलाइट किया हुआ, इसे भी आपको एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए दिया गया है।